पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था मैनुअल, मैनुअली किस तरीके से हम एक सबमर्सिबल मोटर को दो घरों की लाइट से किस तरीके चलाएंगे। तो ये चेंज ओवर की मदद से हम, अब इसका एक और तरीका यह हो सकता है कि जो ये चेंज ओवर है ऑटोमेटिक तरीके से चलाने का, वो ये चेंज ओवर इस तरीके से होता है। ये इसका हैंडल हो गया। अब हम दोनों घरों में स्टार्टर लगाएंगे और यहाँ पर न्यूट्रल और फेस दे देंगे, न्यूट्रल और फेस, और यहाँ पे R Y B, R Y B, यहाँ भी इसी तरीके से आर वाई बी। अब इस आर वाई बी को हम, और ये है हमारी मोटर, मोटर है ये हमारी, इसमें से जो लीड निकलेगी आर वाई बी। अब इन तारों को हम सीरीज, सीरियल वाइज लगाएंगे, जैसे आर वाई और ये बी, यानी कि ये लगाया हमने आर, ये लगाया वाई और ये लगाया बी। अब चेंज, ये दोनों स्टार्टर की तारें आर के सामने आर लगा देंगे, वाई के सामने वाई और बी के सामने बी। इस स्टार्टर की तारें भी ठीक इसी तरीके से आर के सामने आर, वाई के सामने वाई और बी के सामने बी। ये ऑन ऑफ के बटन है स्टार्टर के। अब हम चेंज ओवर को जिस तरफ करेंगे उस तरफ के स्टार्टर से स्टार्ट कर सकते हैं।
ये एक नया अलग तरीका है। अब इसके अलावा हमें एक चेंज ओवर नहीं लगाएँ मैनुअल, उसके जगह एक ऑटोमेटिक हमें चेंज ओवर लगा लें जो बाज़ार से मिल जाएगा। उसमें तीन ऑप्शन होते हैं, एक जनरेटर का होता है, एक मेन होता है, एक लोड होता है। मेन, ये लोड। अब हमें लोड की जगह क्या करना है, जैसे ये मोटर से तीन तारें आती हैं, तीन, अब उस तीन में स्टार्टर की जो आर, सॉरी मोटर की R Y B, R Y B को हम आर और बी को इस स्टार्टर के आर और बी को ऑटोमेटिक चेंज ओवर के जनरेटर वाले या मेन वाले दोनों में से किसी स्ट्रिप में कनेक्शन देंगे। और ठीक इसी तरीके से इसके आर और बी को हम मेन या जनरेटर के किसी स्ट्रिप में कनेक्शन देंगे। अब इस स्टार्टर और इस स्टार्टर का वाई पॉइंट बचता है, दोनों की तारें हम ला के मोटर की वाई से जोड़ देंगे और मोटर की आर और बी को हम ऑटोमेटिक चेंज ओवर के लोड वाले स्ट्रिप में कनेक्शन दे देंगे, जिससे ये टोटली ऑटोमेटिक हो जाएगा। हमें यहाँ से कोई हैंडल चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सीधा अपने स्टार्टर से ऑन और ऑफ़ कर सकते हैं, चाहे इस वाले से करें तब या इस वाले से करें तब। आपको बिना चेंज किए अपने मोटर को अपने स्टार्टर से स्टार्ट कर सकते हैं।